हेलो सातियो आपका स्वागत है मेरे चैनल 2D के राजपे सातियो आज एक और नए सिप के बारे में वीडियो लेके आज चुकाँ जो बहुती फैमस क्यूज तो है साती साती नया भी चला है जो अभी जादत लोग इसे जाके एक्स्प्लोर कर रहे हैं अगर आप अभी तक इसके बारे में नहीं जानते थे चले मैं आपको बताने वाला हूं नहीं कितने रुपव में तिकर्ट पेलए विस्तार से बताते हैं साती ये फेरी आपको मिलती है गुझनात सूरत के अधेयरा पोर्ट पेशिदक होगा लेके जाए गी हजीरा पोर्ट के टर्मिनल पे जब आप आ जाते हैं तो आपको यहां रो रो फेरी देखने को मिलेगी इंडिया की बिगेश्ट पार्किंग फेरी आपको ये मिलती है शातियों अगर आप इस सिप पे पहली बार जा रहे हैं तो यहां आने के लिए आपको जल्दी आना होगा ताकि यहां पे आने के बाद आपकी चैकिंग होती है आपके लगीज की चैकिंग होती है त इसी हिसाब से आपको facilities दी जाती हैं चलिए सबसे पहले बता देते हैं आप इसे बुक कैसे कर सकते हैं तो इस फेरी को बुक करने के लिए हाँ बिलकुल अलग website बनाई गई है डीजी सा connect इसकी website है इस पे जाके आप अपना budget अनुसा टिकट ले सकते हैं इस क्रूज के अंदर आपको तीन cafeteria मिलता है गैम जोन मिलता है जहाँ पे जाके आप गैम खेल सकते हैं गैमिंग जोन के बाद आप इसमें 180 seat exclusive देख पाते हैं जिनमें 750 रुपे का टिकट होता है वो business seat की बात करें तो इसके अंदर 115 वैपारिक seat होती है जिसका आपको 950 रुपे का टिकट लेना ह वोगा और sleeper class की बात करें तो इसमें आपको 80 seat मिलती है जिसमें 750 रुपे का आपको टिकट लेना होगा और इसकी विए पी क्लास की बात करें तो 22 इसमें VIP लोज बने वे हैं और 11 केविन इसमें बने वे हैं उनके 1700 और 8500 रुपे टिकट होता है अपने साथ कोई गाड़ी मैं श्रक लेके जा रहे हैं जैसे कि अगर आप कार ले जा रहे हैं तो 250 रुपे कंट लेना होगा और ट्रक लेould तो 3,000 रुपे टैम फू लेके जा रहे हैं तो 4,500 रुपे बस का आपको a जाल पान 7500 रुपे टिक्ट पार्किंग का भी देना होगा जैसे कि मैंने आपको सुरू में बताया था यह सफर आपका हजीरा पोर्ट से गोगा के लिए होता है और इसी सफर में आपको इस सिप को एक्स्प्लोर करने के लिए मिलता है और आप इसकी सबसे अपर डैक पे आ जाए जहां आपको काफी चेयर मिलती है बैट के पूर लेना बिल्कुल भी मत भूलेगा काफी स्वादिष्ट खाना इसके अंदर आपको मिलेगा उसी सफर को करते वे आप तीन से चार घंटे में हजीरा से सीधा घोगा पोच जाओगे जो की आपका बहुती सांदा सफर रहता है और जो भी आपके हाथ पे बैंड बना होता है आप उसे समहल के रखिए क्योंकि अगर खूज आता है तो 500 रुपे आपको जुर्माना भी देना पड़ सकता है साथ या आपको इस रोरो फेरी की सर्विस लेके काफी मज़ा आएगा बहुती अच्छा आपको लगेगा तो आज इसके बार में जो भी इन्फोर्मेशन थी मैंने आपको दे दी है अगर आप फिर भी कोई कोश्चन आपका रहे जाता है तो उसे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे मेरी इनिस्टेग्राम आइडी 2DK36 पे भी मुझे मैसेज कर सकते हैं तो आज के लिए साथ इतना ही मिलेगे फिर किसी और नई वीडियो म भी मत भूलेगा